हाँ तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से अपने पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन में एक्सेस करके चला सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको जाना है ऐप वाले सेक्शन में। इसके बाद आपको वेब स्टोर पर क्लिक करना है। लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा सर्च का एक ऑप्शन। यहाँ पर आपको टाइप करना है crome remote-desktop. तो जैसे ही हम यहाँ पर टाइप करते हैं नीचे आ गया है crome-remote-desktop. हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको ऐड टू क्रोम पर क्लिक करना है। यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप ऐड एक्सटेंशन पर क्लिक करोगे आपका यह क्रोम ब्राउज़र में एक्सटेंशन ऐड हो जाएगा। इसको कुछ समय लगता है। तो हमारा ये एक्सटेंशन यहाँ पर ऐड हो गया है। अब हम एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको crome-remote-desktop का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक पेज ओपन होकर के आएगा, जिसमें आपको अपनी मेल आईडी से लॉगिन कर लेना है। मैंने यहाँ पर लॉगिन पहले से ही कर रखा है, तो मेरे सामने इस प्रकार का पेज ओपन हुआ है। तो लॉगिन करने के बाद आपको ये वाला पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, रिमोट एक्सेस और रिमोट सपोर्ट। रिमोट एक्सेस में जाकर के आप अपने पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन में एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में crome-remote-desktop नामक एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होता है और इसके पासवर्ड सेट करके अपने फ़ोन में डालने होते हैं। और दूसरा ऑप्शन है रिमोट सपोर्ट का। रिमोट सपोर्ट में आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको दो ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, शेयर this screen और contact to another computer. Share this screen पर क्लिक करके आप अपने पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन में एक्सेस कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट टू अनदर computer पर क्लिक करके आप किसी और का computer अपने पीसी में एक्सेस कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको अपने पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन में किस प्रकार से एक्सेस करते हैं ये दिखाऊंगा। अपने पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन में एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पर डाउनलोड वाला ऑप्शन एक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने डाउनलोड पहले से ही किया हुआ है तो मुझे जनरेट कोड वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जब आप डाउनलोड कर लोगे तो आपको भी जनरेट कोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने एक कोड जनरेट होकर के आ जाएगा। ये कोड 5 मिनट तक के लिए रहेगा। इस कोड का आपको अपने मोबाइल फ़ोन में डालना है। अब आपको इस कोड को अपने मोबाइल फ़ोन में किस प्रकार से डालेंगे, तो इसके लिए आपको चलना होगा मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर, जहां आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है।
और यहाँ पर आपको टाइप करना है remotedesktop.google.com। तो मैंने यहाँ पर पहले से ही टाइप किया हुआ है, तो मैं यहाँ पर सर्च कर दूँगा। तो जैसे ही हम यहाँ पर सर्च करते हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में आपको रिमोट सपोर्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब मुझे अपने पीसी को अपने मोबाइल फ़ोन में एक्सेस करना है, तो हम कनेक्ट टू अनदर computer वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सेस कोड वाले ऑप्शन पर जा कर के इस वाले कोड को यहाँ पर डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर ये वाला कोड डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये वाला कोड डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं यहाँ पर कनेक्ट पर क्लिक करता हूँ, आपके पीसी में आपको शेयर का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पर शेयर पर क्लिक कर दूँगा। तो जैसे मैं यहाँ पर शेयर पर क्लिक करूँगा, आपको आपके पीसी की विंडो अपने मोबाइल फ़ोन में देखने को मिल जाएगी। तो ये देखिए, यहाँ पर आप आपकी विंडो को मोबाइल फ़ोन में एक्सेस कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर विंडो वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो हमारी विंडो भी ओपन हो चुकी है।
पीसी की विंडो।
इसी प्रकार से आप कुछ भी यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। अब यदि इसे आप स्टॉप करना चाहते हैं तो स्टॉप करने के लिए आप स्टॉप शेयरिंग पर क्लिक करेंगे तो आपकी शेयरिंग यहाँ पर स्टॉप हो जाएगी। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.